वेलकम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम सीखेंगे रास यानी कि रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम के बारे में। एक्चुअली में रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम क्या है, ये एक्चुअली में एक आर्टीरियल ब्लड प्रेशर रेगुलेशन को कंट्रोल करने का सिस्टम है। यानी कि जब भी हमारा जो आर्टीरियल ब्लड प्रेशर है वो जब डिक्रीज़ होता है तो नेचर ने उसको कंट्रोल करने के लिए हमारी बॉडी में एक सिस्टम रखा है, इसे बोलते हैं रास। अब रास में एक्चुअली क्या होता है स्टूडेंट्स कि एक हार्मोन होता है उसे बोलते हैं रेनिन। ये रेनिन जो है वो कहाँ से रिलीज़ होता है, ये रेनिन रिलीज़ होता है जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस से। ये एक्चुअली जब ब्लड में आता है तो ये कंट्रोल करता है, ये इंक्रीज़ करता है हमारे आर्टीरियल ब्लड प्रेशर को। अब कैसे करता है वो हम इस वीडियो में देखते हैं। एक्चुअली में एक जब भी देखें हमारा जो ब्लड प्रेशर है वो लो होगा, तो मैं लिख देता हूँ low blood pressure, low low blood pressure. Student, जब भी हमारा ब्लड प्रेशर लो होगा तो हमारी जो आर्टरीज़ हैं उसमें ब्लड का जो प्रेशर है वो लो हो जाएगा और इसकी वजह से हमारे जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको जो ब्लड पहुंचेगा वो एक्चुअली में लो लो ब्लड प्रेशर पहुंचेगा। इस तरह एक हमारा ऑर्गन है किडनी। अब किडनी में भी जो है वो ब्लड वो लो प्रेशर के साथ जाएगा। तो जब भी किडनी में ब्लड लो प्रेशर के साथ जाएगा तो किडनी में जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस एक हार्मोन रिलीज़ करेगा जिसका नाम है रेनिन। रेनिन और रेनिन रिलीज कौन करता है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस। स्टूडेंट समझ आ रही है आपको कि जब भी ब्लड प्रेशर लो होगा तो जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस जो कि नेफ्रॉन में किडनी में एक अपरेटस है, ये हार्मोन रिलीज करेगा रेनिन। अब जब रेनिन आपके ब्लड में आ जाएगा तो रेनिन का एक फंक्शन है। रेनिन का क्या फंक्शन है, रेनिन एक प्रोटीन है angiotensinogen, angio angiotensinogen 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 को कन्वर्ट करवाता है एंजियोटेंसिन वन में, एंजियोटेंसिन वन में, एंजियोटेंसिन वन। स्टूडेंट, जब ये रेनिन आपकी ब्लड में आ जाता है तो रेनिन का फंक्शन ये है कि रेनिन एंजियोटेंसिनोजन जो कि एक प्रोटीन है इसको कन्वर्ट करवाता है एंजियोटेंसिन वन में। अब जब एंजियोटेंसिन वन जब कन्वर्ट एंजियोटेंसिनोजन जब कन्वर्ट हो जाता है एंजियोटेंसिन वन में स्टूडेंट, तो ये एंजियोटेंसिन वन ये कन्वर्ट हो जाता है एंजियोटेंसिन टू में, angiotensin two, angiotensin two, angiotensin two उसको रख लें। और ये एक्टिविटी कहाँ पर होती है स्टूडेंट, ये होती है लिवर में। और लिवर में किसके थ्रू ये होती है, एक एंजाइम है angiotensin converting enzyme ACE। ACE liver में इनकी कन्वर्जन करवाता है। स्टूडेंट, जब भी ब्लड प्रेशर लो होगा, आपकी किडनी में ब्लड लो जाएगा तो किडनी में जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस से रेनिन रिलीज होगा। अब रेनिन क्या करेगा, रेनिन एंजियोटेंसिनोजन जो कि एक प्रोटीन है इसको कन्वर्ट करेगा एंजियोटेंसिन वन में। अब एंजियोटेंसिन वन को लिवर में एक एंजाइम है angiotensin converting enzyme, angiotensin one को कन्वर्ट करेगा एंजियोटेंसिन टू में। अब स्टूडेंट यहाँ पर गेम शुरू होती है कि एंजियोटेंसिन टू जो है ये एक्चुअली में क्या है, ये एक्चुअली में एक पावरफुल वेजो कंस्ट्रिक्टर है, वेजो कंस्ट्रिक्टर।
वेजो कंस्ट्रिक्टर। अब स्टूडेंट जब एंजियोटेंसिन टू आपके ब्लड में आएगा तो एंजियोटेंसिन टू एक पावरफुल वेजो कंस्ट्रिक्टर है। ये क्या करता है? वेजो कंस्ट्रिक्शन। और जब वेजो कंस्ट्रिक्शन होती है, यानी कि जब आपकी जो वेसल्स हैं वो कंस्ट्रिक्ट होती हैं, तो इससे ऑटोमेटिकली क्या होता है? इससे ऑटोमेटिकली ब्लड प्रेशर इंक्रीज करता है। Increase blood pressure, increase blood pressure. तो यहाँ तक की स्टोरी तो बहुत सिंपल है कि जब भी आपका ब्लड प्रेशर लो जाएगा तो आपकी जो किडनी में है ब्लड लो जाएगा। अब किडनी में जब लो ब्लड प्रेशर होगा तो किडनी एक हार्मोन रिलीज करेगा रेनिन। रेनिन क्या करता है? रेनिन एंजियोटेंसिनोजिन को कन्वर्ट करता है एंजियोटेंसिन वन में। एंजियोटेंसिन वन जो है वो लीवर में कन्वर्ट होता है एंजियोटेंसिन टू में by the enzyme angiotensin converting enzyme. Angiotensin two एक खुद एक पावरफुल वेजो कंस्ट्रिक्टर है, ये वेजो कंस्ट्रिक्शन करवाता है और वेजो कंस्ट्रिक्शन के नतीजे में आपका जो ब्लड प्रेशर है वो इंक्रीज करता है। यहाँ तक हो गई। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स एक और है कि एंजियोटेंसिन, एंजियो, एंजियोटेंसिन टू है, ये एक और चीज़ को रिलीज करवाता है, उसका नाम है aldosterone. Release of, release of aldo, aldosterone. एक और हार्मोन को रिलीज करवाता है एल्डोस्टेरोन को, कौन? एंजियोटेंसिन टू। अब एल्डोस्टेरोन जो है स्टूडेंट, उसका क्या फंक्शन है? उसका फंक्शन ये है कि जो आपकी जो नेफ्रॉन है उसमें से वो रीअब्जॉर्ब करवाता है सोडियम को। रिमेंबर एल्डोस्टेरोन का जो फंक्शन है वो ये है कि आपकी जो रीनल, वो आपकी जो नेफ्रॉन्स है उसमें से सोडियम को रीअब्जॉर्ब करवाता है। और स्टूडेंट सोडियम जो है वो एक्चुअली में एक ऑस्मोलाइट है, यानी कि सोडियम आपकी बॉडी में अगर वापस जाएगा तो उसके साथ साथ जो वाटर है वो भी उसको पीछा करने लगेगा उसका। तो इसकी वजह से क्या होता है अल्टीमेटली, इसकी वजह से वाटर की रीअब्जॉर्प्शन होती है। तो लिख देते हैं इसका फंक्शन क्या है। इसका फंक्शन है H two reabsorption, H two reabsorption from nephron, from nephron. अब जब वाटर जब आपकी नेफ्रॉन की रीअब्जॉर्प्शन होगी और वाटर जब आपकी बॉडी में वापस आएगा तो एक्चुअली में क्या होगा कि आपका जो बॉडी का वो है ब्लड वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो इससे क्या होगा अल्टीमेटली, इंक्रीज ब्लड वॉल्यूम। अब खुद देखें कि जब आपका ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा तो ब्लड वॉल्यूम के इंक्रीज होने से आपका जो ब्लड प्रेशर है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। अब खुद सोचें कि अगर आपकी जो बॉडी है उसमें टू लीटर जो ब्लड सर्कुलेट कर रहा है तो उसका प्रेशर अल्टीमेटली कम होगा as compare to the high blood volume. तो जब ये ब्लड वॉल्यूम आपका इंक्रीज हो तो उसके साथ ही आपका ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज हो जाएगा, इंक्रीज ब्लड प्रेशर। तो स्टूडेंट्स ये था कि कैसे आपका रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन जो है आपके आर्टीरियल ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है। अब इसको एक मरतबा फिर से रिकैप कर लेते हैं। देखें जब भी स्टूडेंट्स आपका जो लो ब्लड प्रेशर हुआ तो लो ब्लड प्रेशर के नतीजे में आपकी जो किडनी थी उसकी तरफ भी लो ब्लड प्रेशर गया, तो किडनी में जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस ने एक हार्मोन रिलीज किया, उसे बोलते हैं रेनिन। अब रेनिन जब रिलीज हुआ तो रेनिन आपके ब्लड में आया तो रेनिन ने एंजियोटेंसिनोजिन जो कि एक प्रोटीन है इसको कन्वर्ट किया एंजियोटेंसिन वन में। जब एंजियोटेंसिन वन आपके ब्लड में आया तो एंजियोटेंसिन वन लीवर में कन्वर्ट हुआ एंजियोटेंसिन टू में by an enzyme angiotensin converting enzyme. अब आपका जो एंजियोटेंसिन टू था ये एक्चुअली में एक पावरफुल वेजो कंस्ट्रिक्टर था, इसने वेजो कंस्ट्रिक्शन करवाई और वेजो कंस्ट्रिक्शन के नतीजे में आपका जो ब्लड प्रेशर है वो इंक्रीज हुआ।
अब जब कोई एंजियोटेंसिन टू है ये रिलीज़ करवाता है एल्डोस्टेरोन को। एल्डोस्टेरोन का फंक्शन ये है कि वो नेफ्रॉन से आपका सोडियम को रीअब्जॉर्ब करवाता है। अब सोडियम एक ऑस्मोलाइट है, सोडियम जब भी रीअब्जॉर्ब होगा तो वाटर भी उसके साथ रीअब्जॉर्ब होगा, क्योंकि वाटर ऑलवेज लव सोडियम। तो अल्टीमेटली कि क्या हुआ कि वाटर की रीअब्जॉर्प्शन हुई नेफ्रॉन से। अब वाटर आपकी बॉडी में वापस गया तो आपका जो ब्लड वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ कर गया। अब जब आपका ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ कर गया तो ब्लड वॉल्यूम के इंक्रीज़ करने से आपका ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज़ कर गया। तो ये पूरा था कि कैसे renin angiotensin aldosterone low blood pressure को इंक्रीज़ करवाता है। I hope so कि आपको समझ आ गई होगी। अल्लाह हाफिज़।